नमस्कार, The Wire में आपका स्वागत है। मैं हूं Sharat Pradhan और आज हम आपको बताएंगे कि किस तरह से भारतीय जनता पार्टी राहुल गांधी की बातों को तोड़ मरोड़ कर लोगों के सामने इस तरह प्रेजेंट कर रही है जिससे कि ऐसा दर्शाया जा सके कि राहुल गांधी पिछड़ा विरोधी हैं, एंटी बैकवर्ड। अब बताइए, ये इस तरीके से हुआ है क्योंकि राहुल गांधी ने कर्नाटक में 2019 में एक भाषण देते हुए, इलेक्शन के दौरान एक भाषण देते हुए ये कह दिया था कि बात कर रहे थे नीरव मोदी और ललित मोदी की, जो अरबों खरबों रुपया लेकर के गायब हो गए यहाँ से, और उन्होंने कहा कि ये क्या बात है कि मोदी नाम के सभी लोग चोर होते हैं।
अच्छा, एक छोटा सा सवाल, इन सब के नाम, इन सब चोरों के नाम मोदी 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 कैसे हैं? नीरव मोदी, ललित मोदी, Narendra Modi, और अभी थोड़ा ढूंढेंगे तो और बहुत सारे मोदी निकलेंगे।
अब जाहिर है कि ठीक है, इनडायरेक्टली उनका अटैक वो करना चाह रहे थे प्रधानमंत्री Narendra Modi पर, और लेकिन उन्हीं के पार्टी के एक वहाँ के नेता पूर्णेश मोदी ने फौरन राहुल गांधी के खिलाफ केस कर दिया और उसमें ये बताने की कोशिश करी कि देखिए, इन्होंने पूरी मोदी कम्युनिटी को बदनाम करने की कोशिश करी है। चलिए, वहाँ तक भी समझ में आता है कि उसने उनको ले लिया मोदी कम्युनिटी को। हालांकि मोदीज में अलग अलग जाति के लोग होते हैं, मोदी नाम के लोग, लेकिन आज की डेट में अब ये हो गया है कि सारी बैकवर्ड कम्युनिटी को गाली दी है राहुल गांधी ने। तो क्या BJP ये मानती है कि बैकवर्ड सिर्फ मोदी होते हैं और बाकी जो बैकवर्ड जातियां हैं वो कोई बैकवर्ड नहीं? एक ये है पॉइंट ऑफ व्यू। दूसरा एक और है दिलचस्प बात, अभी तक अगर आप मोदी के खिलाफ कुछ बोलते थे तो फौरन ये कहा जाता था कि साहब आप देशद्रोही, देश का विरोध कर रहे हैं। ऐसा लगने लगा था कि प्रधानमंत्री Narendra Modi प्रधानमंत्री केवल नहीं है, देश है। आए दिन ये होता था कि जहां मोदी के खिलाफ बोला, बोले कि साहब देखिए देश के खिलाफ बोल रहे हैं। तो ऐसा तो हमने कभी नहीं सुना कि किसी व्यक्ति को देश बना दिया जाए, चाहे वो प्रधानमंत्री हो कोई हो, कोई व्यक्ति तो देश नहीं बन सकता। और आज क्या हो गया है कि मोदी का नाम लेने पे पूरी बैकवर्ड कम्युनिटी आ गई, सब उसी में समा गए।
बाकी जो बैकवर्ड्स हैं वो बैकवर्ड्स नहीं हैं। ये क्योंकि BJP खुद कह रही है, इस तरीके से ये बना दिया है, इतना बड़ा इसको तमाशा बना दिया, इसको लेकर राहुल गांधी को कोर्ट से सजा भी हो गई और राहुल गांधी ने डट करके अड़े हुए कि ना मैं माफ़ी नहीं मांगूंगा, मैंने कोई गलत चीज़ नहीं बोली है और मैंने कोई उनका तात्पर्य मेरा नहीं है कि मैं बैकवर्ड कम्युनिटी को ही कहूँ। और वही कांग्रेस के लोग लगे हुए हैं समझाने में। अब BJP ने तो बात पकड़ ली है और लार्ज स्केल कैंपेन शुरू करने वाली है अगले हफ्ते से कि किस तरीके से राहुल गांधी ने ये बात बोल करके बैकवर्ड्स को, पूरी बैकवर्ड कम्युनिटी को देश भर में गाली दी है और इसको एक बहुत बड़ा इशू बनाया जा रहा है जो शायद BJP को काम आ सके कर्नाटक के आने वाले चुनाव में, प्रदेश चुनाव में 2024 में भी अगर इसमें काम चल गया तो 24 में फिर चलाया जाएगा। लेकिन आप देखिए, क्योंकि उन्हें डर है, देखिए सारा प्रॉब्लम यह है कि BJP को कर्नाटक में हार का बहुत डर है और उसके लिए साम दाम दंड भेद, अब ये बात पकड़ में आ गई, उनके मिल गया, ये मौका मिल गया, शायद इसी उद्देश्य से केस किया भी गया हो। और ये अलग बात है कि उस लोअर कोर्ट से जजमेंट भी आ गया राहुल गांधी के खिलाफ, जो कि भारत के इतिहास में पहले कभी नहीं हुआ कि इस तरीके के केस में डेफेमेशन बन जाए, कोई पॉलिटिकल स्पीच से पूरी कम्युनिटी की बदनामी मानते हुए एक डेफेमेशन बना लिया जाए और डेफेमेशन में सज़ा हो जाए। इस तरीके का दूसरा कोई उदाहरण भारतवर्ष में नहीं है। लेकिन चलिए वो भी हो गया। लेकिन अब ये मान लेना कि साहब वो ये तो पूरी कम्युनिटी के खिलाफ है, क्लियर कट दिखता है कि केवल तोड़ मरोड़ के चुनाव में भुनाने की बात है। और इससे एक और इनका एंगल इसमें दिखता है कि BJP जो कई सीरियस OBC इश्यूज हैं जो बैकवर्ड कम्युनिटी द्वारा उठाए जा रहे हैं और तमाम पॉलिटिकल लीडर्स द्वारा उठाए जा रहे हैं, उनको नज़रअंदाज करती रही है, उससे भी अटेंशन हट जाएगा। BJP साहब इसमें आपको मानना पड़ेगा कि वो ढूंढ ढूंढ के ऐसी चीज़ निकालती है और क्योंकि मेन स्ट्रीम मीडिया उनकी जेब में है तो वो अपना एक नैरेटिव सेट कर लेते हैं और उस नैरेटिव को पूरे में फैलाते हैं, घुमाते हैं और जिस तरीके से भी हो हर हालत में किसी भी तरह से उसका वोट Politics में फ़ायदा उठाने का प्रयास करते हैं। अब आप देखिए, जो Akhilesh Yadav समाजवादी पार्टी के जो अध्यक्ष हैं, वो काफ़ी दिनों से डिमांड कर रहे हैं उत्तर प्रदेश में कि देश भर में कास्ट सेंसस कराया जाए। ये काफ़ी दिनों से उठाई जा रही है और भी कुछ पॉलिटिकल पार्टीज हैं जिन्होंने इस बात को उठाया है। Akhilesh Yadav ज़्यादा मुखर रहे हैं उस पर। और जब अब BJP के लिए बड़ी प्रॉब्लम, BJP कराना नहीं चाहती है क्योंकि कास्ट सेंसस का मतलब है बैकवर्ड कम्युनिटी की जो एग्जैक्ट नंबर्स आ जाएंगे तो फिर वो डिमांड करेंगे साहब हमको हमारा हिस्सा नहीं मिल रहा है। वो असली बैकवर्ड्स की बात है।
और बहुत सी और पार्टीज ने भी ऑपोजिशन ने डिमांड किया कि हाँ साहब करना चाहिए। उसके बारे में BJP बिल्कुल नॉन कमिटल कतराती रही है। यूपी में सिविक Elections होने थे, वहां पे उन्होंने डिमांड किया कि पूरी तरीके से जब तक आपने कास्ट सेंसस नहीं किया है तो आप किस तरीके से बैकवर्ड को रिजर्वेशन देंगे। एक फॉर्मूला निकाला गया। अब BJP का ये बड़ी मुश्किल थी कि उस फॉर्मूले के तहत तो BJP का नुकसान हो सकता था, तो मामला ले जाया गया कोर्ट में, कोर्ट से स्टे हो गया इलेक्शन, बड़ी राहत मिल गई BJP को। लेकिन आगे फिर होना है, इलेक्शन होना है, फाइनली कोर्ट का वर्डिक्ट आ गया, करना है। उस इशू को रिजॉल्व नहीं करते हैं जहां पे डायरेक्टली सीधे सीधे बैकवर्ड कम्युनिटी का नुकसान हो रहा है और BJP द्वारा इस तरीके का रुख अपना करके वो और नुकसान कर रही है उनका, उसमें नहीं बोलते हैं, लेकिन दूसरे मामलों को ट्विस्ट करके बैकवर्ड का मामला बना देते हैं। भाई क्या वजह है, आपको ये करने में क्या प्रॉब्लम है? आप कास्ट सेंसस करवाइए ना, उसकी बात नहीं करेंगे। बात करेंगे कि राहुल गांधी ने पिछड़ी जातियों को बहुत बुरा भला कह दिया और राहुल गांधी ने सबको चोर कह दिया। अरे भैया, वो चोर जिनको कह रहे हैं उनका आप बताओ ना, उनके बारे में कुछ नहीं बताएंगे। सबको मालूम है नीरव मोदी, ललित मोदी ने क्या किया। नीरव मोदी खरबों रुपया लेकर के विदेश में बैठे हुए, उनको आज तक ला नहीं पाए। ये बातें होती रही हैं। और प्रधानमंत्री Narendra Modi जो कि बहुत ही क्विक रहते हैं ऐसे मामलों में कि जहां भ्रष्टाचार का मामला आया और फौरन ईडी और सीबीआई आ जाती है। लेकिन वो कौन से भ्रष्टाचार होते हैं जिसमें कि ऑपोजिशन के लोग इन्वॉल्व हों, उसमें तो फौरन प्रोएक्टिव। ऐसा लगता है कि वाकई में देश भर का भ्रष्टाचार के खिलाफ एक मुहिम छेड़ रखा है प्रधानमंत्री Narendra Modi ने। जिस तरीके से ओवरड्राइव पे सीबीआई और ईडी काम करते हैं, लेकिन फिर वही तो भाई आप नीरव मोदी, ललित मोदी के लिए क्यों नहीं करते? या जो सवाल राहुल गांधी उठा रहे हैं कि 20,000 करोड़ रुपया जो Adani का है कि वहां नाजायज तरीके से जो उन्होंने एक्यूज किया है वो किसका है? वो बार बार जो उठाते हैं राहुल गांधी ये बात कि भाई प्रधानमंत्री तो कहते हैं ना खाऊंगा ना खाने दूंगा, तो ये 20,000 करोड़ किसका है केवल ये बता दें, उसका कोई जवाब नहीं।
जिसने भी सवाल पूछा, जिसने भी कोई भी क्वेश्चन उंगली उठाई, तो वहां पर शुरू हो जाते हैं। जिसने भी ऑपोजिशन यूनिटी की बात करी तो ईडी और सीबीआई आ जाते हैं। लेकिन इस मामले में उसको नहीं करेंगे, लेकिन राहुल गांधी के खिलाफ पूरा कैंपेन चलाएंगे कि साहब राहुल गांधी ने गाली दी। अब ये कोई डिटेल में नहीं जाता है क्या कहा क्या नहीं कहा, वो चाहे वो कैम्ब्रिज यूनिवर्सिटी वाली बात हो, जो राहुल गांधी कहा ही नहीं वो उनके मुंह में डाल दिया गया और लगा हुआ है मेन स्ट्रीम मीडिया। अब उसको किसी ने जो गोदी मीडिया कहा है गलत नहीं कहा है, क्योंकि वो वही काम करता है जो गोदी में बैठा आदमी करता है, जिस उसको कहा जाता है देखो भाई बोलो, his masters voice, वो चल रहा है। और ये इस तरीके से चलाया जाएगा, इस तरीके से नैरेटिव बिल्ड किया जाएगा जिससे कि कहीं पे भी वही बात आए जो BJP चाहती है, दूसरे की बात आने ही ना दी जाए। और आप जानते हैं जिस तरीके से पब्लिसिटी पे खर्च किया जाता है, अलावा इसके कि डराया धमकाया जाता है, खर्चा भी बहुत किया जाता है अपना नैरेटिव सेट करने के लिए और अपने तरीके से उसको प्रेजेंट करने के लिए मेन स्ट्रीम मीडिया में। वही हो रहा है आज, आप सब देख रहे हैं। और यही वजह है कि बार बार दोहरा दोहरा करके, चिल्ला चिल्ला करके पूरी BJP लगी हुई है। और सुना है एक बड़ा भारी कैंपेन शुरू होने वाला है, ज़िले ज़िले, गांव गांव, तहसील तहसील जा करके ये बताने के लिए जनता को कि राहुल गांधी ने पूरी पिछड़ी कम्युनिटी को बुरा कहा है, चोर कहा है। ये झूठ का अंबार खड़ा करना BJP के लिए बाएं हाथ का खेल है और वही किया जा रहा है। ये आगे अगले आने वाला जो समय है वो आपको बताएगा, लेकिन ये सवाल पूछना जो है बिल्कुल लाजमी है कि भाई अगर उन्होंने किसी स्पेसिफिक मोदी के लिए कहा तो उनका तो बताइए, उनकी सफाई, और ये बताइए कि किस तरह से पूरी बैकवर्ड कम्युनिटी मोदी में ही कैसे समा गई। इसलिए कि प्रधानमंत्री मोदी हैं तो सारे अब सिर्फ बैकवर्ड मोदी ही कहलाएंगे, बाकी बैकवर्ड्स बैकवर्ड्स नहीं है। इसका तो जवाब देना पड़ेगा ना। और दूसरी बात ये कि भाई इस तरीके से आप जो कैंपेन चला रहे हैं और राहुल गांधी को सिर्फ ब्रांड करने के लिए, वो दर्शाता है कि राहुल गांधी की भारत जोड़ो यात्रा से जो उन्होंने पॉपुलैरिटी हासिल करी है उससे BJP फिक्रमंद हो चुकी है।
अभी तक तो कोई माना जाता था कि जब राहुल वर्सेस मोदी होता है इलेक्शन में तो इनइक्वल फाइट हो जाती है, मोदी क्लीन स्वीप कर जाते हैं, क्योंकि राहुल गांधी तो पप्पू हैं। पप्पू की इमेज बनाने में राहुल BJP ने काफ़ी मेहनत करी है, काफ़ी खर्चा किया उसको पप्पू उन्हें ब्रांड कर देने के लिए। लेकिन भारत जोड़ो यात्रा के बाद वो पप्पू इमेज से निकल चुके हैं और एक ग्रासरूट लीडर के तौर पे सामने आए हैं और लाखों करोड़ों लोगों ने उन्हें देखा है सड़क पे 4000 किलोमीटर की यात्रा करते हुए कन्याकुमारी से कश्मीर तक। तो इससे साफ जाहिर होता है कि BJP को काफ़ी फिक्र हो गई है, क्योंकि 2024 का चुनाव आने वाला है और उसमें किस किस तरीके से ऊंट किस करवट बैठेगा ये किसी को नहीं पता है।
The Wire के और वीडियोस देखने के लिए सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर क्लिक करें। स्वतंत्र पत्रकारिता की आर्थिक मदद करने के लिए डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक पर जाएं और अपनी राशि चुनें।